एक बड़ी खबर इस मामले से जुड़ी हुई मिल रही है कि विपक्ष के नेता अरविंद केजरीवाल की इस गिरफ्तारी को लेकर चुनाव आयोग से मुलाकात करने जाएँगे। देखिए, आज ममता बनर्जी ने जब सुबह अरविंद केजरीवाल के परिवार से बात की थी, उनकी पत्नी से बात की थी, तो वो चुनाव आयोग से मिलेंगे। शाम पांच बजे चुनाव आयोग से मिलेंगे विपक्ष के नेता। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, अरविंद केजरीवाल से जुड़ी हुई बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। देखिए, पूरा का पूरा जो विपक्ष है वो इस वक्त एकजुट नजर आ रहा है अरविंद केजरीवाल के मुद्दे पर, चाहे कांग्रेस हो, चाहे ममता बनर्जी हो, चाहे समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव हो, हर कोई ये कह रहा है कि ये जो गिरफ्तारी है ये चुनावों को देखते हुए की गई है। क्योंकि चाहता नहीं है सामने बीजेपी सरकार ये चाहती नहीं है, बीजेपी ये चाहती नहीं है कि उनके सामने कोई विपक्षी नेता लड़ सके और इसीलिए एक एक करके तमाम विपक्षी नेताओं की गिरफ्तारी की जा रही है। तो देखिए, विपक्ष के जो नेता हैं वो चुनाव आयोग जा रहे हैं, बार बार ग्राउंड यही बनवाया जा रहा है, बनाया जा रहा है कि ये सब कुछ जो हो रहा है दरअसल ये चुनावों को प्रभावित करने के लिए हो रहा है। कपिल जी, पूरा का पूरा विपक्ष यही कह रहा है कि चुनाव नजदीक है और चुनाव से ठीक पहले अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी की है, उन्हें तो इस बात का डर है कि आप एक एक नेता को जेल पहुंचा देंगे, इसीलिए चुनाव आयोग के पास गए हैं वो, आप जाएंगे।
देखिए, सबसे बड़ी बात प्राची जी, आप विडंबना देखिए। आज अरविंद केजरीवाल को ईमानदारी का सर्टिफिकेट कौन दे रहा है? लालू यादव। आज अरविंद केजरीवाल को ईमानदारी का सर्टिफिकेट कौन दे रहा है? कांग्रेस पार्टी। आज अरविंद केजरीवाल को किसके सर्टिफिकेट की आवश्यकता पड़ रही है? समाजवादी पार्टी। तो जिनसे लड़ने के लिए राजनीति में आए थे, आज अगर लालू यादव ये बोले कि अरविंद केजरीवाल ईमानदार है, तो मुझे लगता है अरविंद केजरीवाल को वैसे ही चुल्लू पर पानी में डूब के मर जाना चाहिए। ये इससे ज्यादा बुरी हैसियत क्या होगी एक आदमी की जो इन भ्रष्टाचारियों को भ्रष्टाचारी बताकर इनसे लड़ने आया था, आज इनके सर्टिफिकेट के लिए गिड़गिड़ा रहा है, इनके सर्टिफिकेट के भरोसे पे स्वयं को ईमानदार बता रहा है। इससे ज्यादा दुर्गति क्या होगी अरविंद केजरीवाल की? मुझे लगता है इतिहास में इतनी दुर्गति किसी और व्यक्ति की नहीं हुई होगी राजनीति में जो आज अरविंद केजरीवाल की है। और ये विपक्ष मजे ले रहे हैं क्योंकि केजरीवाल ने इन सबको भ्रष्टाचारी बताया था, तो विपक्ष के लोग आज मजे ले रहे हैं अरविंद केजरीवाल की दुर्दशा पे, अरविंद केजरीवाल की जो हालत है उस पे। और मुझे लगता है ये हास्यास्पद स्थिति के लिए अरविंद केजरीवाल स्वयं ही जिम्मेदार है। तो ये सारे भ्रष्टाचारी एक दूसरे को ईमानदारी का सर्टिफिकेट दें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
आप देखिए, इसे हास्यास्पद कहिए कपिल मिश्रा जी, लेकिन ये एक ऐसा मुद्दा है जिसपे तितर बितर हो रहा इंडिया गठबंधन कम से कम एक मुट्ठी में बंधा हुआ तो नजर आ रहा है।
और चुनाव आयोग का ऐसा कोई नियम नहीं है।
चाहे यूपी से ले लीजिए अखिलेश यादव को, ममता बनर्जी को या कांग्रेस के नेताओं को ले लीजिए, हर कोई अरविंद केजरीवाल के साथ खड़ा है और निशाना आपकी पार्टी पर है।